Hello students, कैसे हैं आप सब? तो पिछले वीडियो के अंदर हमने एलिमिनेशन रिएक्शन को कंप्लीट स्टडी कर लिया था। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, वहां से जाकर के आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आज के वीडियो के अंदर हम ethanol को डिस्कशन करेंगे, जो कि आपका एक carbon compound है। आप सभी जानते हैं compound क्या होते हैं, दो या दो से ज्यादा मेटल से मिलके जो बनता है उसको हम compound कहते हैं। और ethanol जो है उसमें Carbon और हाइड्रोजन के साथ साथ अल्कोहल भी प्रेजेंट होता है, इसीलिए उसको ethanol बोल रहे हैं। ओ एल जहां लग जाइए समझिए अल्कोहल वहां पे प्रेजेंट है। तो carbon compounds बहुत सारे आपको इस चैप्टर में स्टडी करने हैं और जिनमें पहला ethanol है, इसके बारे में स्टडी करेंगे कि इसका फॉर्मूला है, उससे रिलेटेड क्या चीजें हैं, साथ ही इसकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं उसकी भी बात करेंगे, और फिर इसकी कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज मीन्स जैसे कि मेटल्स के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या होगा ethanol. अ, दूसरा यहाँ पे अगर इसका डिहाइड्रेशन कर दिया जाए, यानी वाटर को बाहर निकाल दिया जाए तो क्या होगा एल-, यहाँ पे ethanol के साथ। तो ये कुछ चीजें हैं सिंपल सिंपल सी जिनको हम डिस्कशन करेंगे। सबसे पहली चीज जो ethanol है उसका फॉर्मूला क्या होता है, C two H six O, C two H six O, ये आपका इसका फॉर्मूला होता है। देखिए C two H six O ये इसका फॉर्मूला है। लेकिन यहाँ पे आप इसको चाहें तो कैसे राइट डाउन कर सकते हैं, देखिए मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं C two H five O H. देखिए दो Carbon है, हाइड्रोजन पांच और एक छह और ऑक्सीजन है। इसको इस तरह से राइट डाउन किया जा सकता है ethanol को, या फिर इसको और भी एक तरह से मैं राइट डाउन कर सकता हूं। कैसे, C H three C H two O H. देखिए Carbon कितने हैं, वन वन टू दो हैं, हाइड्रोजन कितने हैं, थ्री टू फाइव और एंड वन सिक्स, और यहाँ पे ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है। तो सेम बात है, इन तीनों में से मैं किसी भी तरह से ethanol को राइट डाउन कर सकता हूं। ये तीनों के तीनों जो पॉइंट्स है मेरे पास, ये क्या है, ethanol है। तीनों जो फॉर्मूलाज हैं वो ethanol को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये carbon compound है और जिसका फॉर्मूला हमारे पास होता है यहाँ पे C two H six O. इतनी बात आपको क्लियर हुई। अब इसकी अगर प्रॉपर्टीज के बारे में आप बात करेंगे तो सबसे पहली प्रॉपर्टी जो ethanol है वो रूम टेम्परेचर पे आपका लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। अगर बिलीव नहीं हो रहा तो आपके घर के आसपास, आ, या आपके घर में या कहीं भी पड़ोस में आपने शराब की बोतल्स को देखा होगा, जो वाइन की बोतल्स होती है उनको आपने देखा होगा, उन सभी के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, अल्कोहल प्रेजेंट होता है। तो वो सारी रूम टेम्परेचर पे किसमें होती है, लिक्विड स्टेट में होती है। पूरा का पूरा वो अल्कोहल नहीं होता, अगर पूरा एकदम कॉन्सेंट्रेटेड अल्कोहल पिला देंगे तो डेथ ही हो जाएगी। उसमें बहुत कम अमाउंट में अल्कोहल होता है, कुछ ड्रिंक्स में टेन परसेंट होता है, कुछ ड्रिंक्स में ट्वेंटी परसेंट होगा, कुछ में फाइव परसेंट होगा, अलग-अलग रेशियोज होते हैं अलग-अलग ड्रिंक के अकॉर्डिंगली।
सिंपली जो अल्कोहल आपके पास वो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में पाया जाता है, जमता नहीं है। ऐसा नहीं कि रूम टेम्परेचर है नॉर्मली 28 डिग्री 30 डिग्री और इस पे जम गया, ऐसा नहीं होता है। दूसरी प्रॉपर्टी है ethanol को वाटर के अंदर डिजोल्व किया जा सकता है। ये ethanol वाटर में सोल्यूबल होता है। जब मैंने बात करी यहाँ पे कि वाइन्स की बोतल के बारे में जिनमें ethanol होता है, एक ethanol ही आपका है जिसको पिया जा सकता है। अगर मेथनॉल को अगर आप पी लेंगे डेथ हो जाएगी। जो फैक्ट्रीज हैं जहां पे ये बनता है आपके पास, यानी ethanol जहां पे बनाया जाता है, जो वाइन बोतल्स जहां पे, अ, पैक होकर के आती हैं, उस जगह पे नॉर्मल पोजीशन में इसको मेथनॉल में कन्व-, कन्वर्ट करके रखा जाता है, ठीक है, ताकि उस फैक्ट्री के अंदर काम करने वाले जो लोग हैं अगर उस शराब को कंज्यूम करें तो फिर क्या हो, उनकी डेथ हो जाए। तो इस डर के मारे वो शराब को कंज्यूम नहीं करते हैं। तो सिंपली क्या करते हैं कि उसको मेथनॉल में कन्वर्ट करके रखते हैं ताकि वो लोग उसको पी ना पाए। अगर वो उसको पिएंगे तो मर जाएंगे। तो आप एक तरह से कह सकते हैं कि मतलब उस समंदर के अंदर रह करके भी वो अपने आप को सेफ रख लेते हैं, ठीक। अ, तो ये एक अच्छी चीज़ है कि, अ, सिर्फ एक ethanol है वो उसको ही पिया जा सकता है। बाकी जो चीज़ें हैं प्रोपेनॉल, ब्यूटेनॉल या फिर मेथनॉल, उनको पीना आपकी हेल्थ के लिए बहुत हार्मफुल हो सकता है, तुरंत आपकी डेथ हो सकती है, ठीक है, और हो ही जाएगी, हो सकती है नहीं। अल्कोहल को भी अगर आप, यानी ethanol को भी आप अगर डेली डेली पीते रहे, अ, तो भी आपकी डेथ हो जाएगी। नॉर्मल पोजीशंस में जब हम बात करते हैं ना कि उसने अल्कोहल कंज्यूम किया है, तो उसने अल्कोहल कंज्यूम किया है, उसका मतलब ethanol कंज्यूम किया है, मेथनॉल नहीं किया। मतलब ये C H three O H, ये है मेथनॉल, एक Carbon है तो मैथ हो गया ना, इसको कंज्यूम नहीं किया है, ये नहीं किया है। या फिर C H three, C H two या ओ एच, दो Carbon, ठीक है, और तीसरा Carbon और रख लेते हैं C H two O H, ये हो गया प्रोपेनॉल, तीन Carbon हो गए तो prop one two three, propanol, alcohol जुड़ गया, इसको कंज्यूम नहीं किया है। जब हम बोलते हैं ना अल्कोहल को उसने कंज्यूम किया है, तो किसको कंज्यूम किया है, ethanol को ही कंज्यूम किया है। तो इसी बात से आप समझ गए होंगे कि वाटर में सोल्यूबल तो है, पानी में मिला करके लोग पीते हैं, और साथ ही साथ जो इस बहुत सारी जो ड्रिंक्स हैं, जो सॉफ्ट ड्रिंक है या जितनी सारी चीजें हैं जो लोग पीते हैं, उनके अंदर भी ethanol का यूज है वो किया जाता है। ये कुछ इसकी आपके पास Physical properties हो चुकी है। अब फाइनली ethanol की Chemical properties पे चलते हैं। ethanol की आपको दो Chemical properties पढ़नी है, आपका सीबीएसई सिलेबस और आपका एनटीएसई सिलेबस के अकॉर्डिंगली। जो पहली प्रॉपर्टी है कि अगर आप मेटल्स के साथ रिएक्शन करवाएंगे ethanol की तो क्या होगा। दूसरी प्रॉपर्टी है अगर आप, अ, ethanol का डिहाइड्रेशन कर देंगे तो क्या होगा। पहली प्रॉपर्टी की तरफ बढ़ते हैं, रिएक्शन विद मेटल्स।
Reaction with metals. हम अल्कोहल की, यानी अल्कोहल जब मैं बोलूंगा तो मानिएगा मेथनॉल नहीं, प्रोपेनॉल नहीं, ethanol मानिएगा, ठीक है। तो ethanol की रिएक्शन करवाएंगे किससे, मेटल से। ये हमने लिखा सी एच थ्री, ये हमने लिखा सी एच टू, अब लिख देता हूं ओ एच, हो गया हमारा ethanol. इसकी हम रिएक्शन करवा रहे हैं मेटल से। सोडियम ले रहा हूं यहां, सोडियम एक मेटल है और हाई रिएक्टिव मेटल है, आप सभी जानते हैं। सोडियम रिएक्टिविटी सीरीज में ऊपर ही ऊपर आता है। कम से कम इतना तो रिएक्टिव है ही कि इस हाइड्रोजन से तो ज्यादा रिएक्टिव है। क्या बनाएगा यहां पे देखिए, ये सोडियम और हाइड्रोजन मिलकर के एक साथ, यानी सोडियम है वो यहां अटैच हो जाएगा और हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देगा। एक तरह से ये एक डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी, एक तरह से ये एक डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी आपकी। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में यही तो होता है, जो मोर रिएक्टिव है वो लेस रिएक्टिव को डिस्प्लेस कर देता है। ये सोडियम इस हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देगा और यहां पे इसकी जगह पे आकर के बैठ जाएगा। तो ठीक है, रख देते हैं इसको ऐसे के ऐसे। क्या हो जाएगा देखिए, C H three C H two, उसके बाद ओ है, ऑक्सीजन को रख देते हैं, ये ऑक्सीजन और फिर आ गया यहाँ पे सोडियम एन ए, ये बन गया हमारे पास। आप देख सकते हैं हमारे पास क्या था, ethanol, ethanol था और साथ में बाहर क्या निकल गया, हाइड्रोजन बाहर निकल गया। अब दो हाइड्रोजन बाहर निकले हैं, आप देख पा रहे होंगे दो हाइड्रोजन बाहर निकले। जब ये दो हाइड्रोजन बाहर निकले हैं तो यहां पे तो आपके पास एक ही हाइड्रोजन था। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके टू मॉलिक्यूल्स लेने पड़ेंगे। केमिकल इक्वेशन तो बैलेंस होनी चाहिए। देखिए टू मॉलिक्यूल्स लेने पड़ेंगे और सोडियम है उसके भी फिर यहाँ पे कितने मॉलिक्यूल्स लेने पड़ेंगे आपको, टू ही मॉलिक्यूल्स लेने पड़ेंगे। तो ये हमने टू मॉलिक्यूल्स लिए सोडियम के, और यहाँ पे भी आपके पास कितने मॉलिक्यूल्स बनेंगे, टू मॉलिक्यूल्स ही बनेंगे। और ये आपके पास एच टू है वो बाहर निकल चुका है। और ये जो बन गया सोडियम एथोक्साइड, इसको हम नेम दे देते हैं यहाँ पे सोडियम, सोडियम एथोक्साइड। ये हमारा सोडियम एथोक्साइड बन गया है, ठीक है। यहां पे सोडियम एथोक्साइड बना और हाइड्रोजन है वो बाहर निकल गई। मैं यहां पे फिर से बात आपको बता रहा हूं, हाइड्रोजन बाहर क्यों निकली, क्योंकि यहां पे हमारे पास सोडियम है वो मोर रिएक्टिव है, सोडियम है वो मोर रिएक्टिव है, और जो हाइड्रोजन है वो कैसा है, लेस रिएक्टिव है। और मोर रिएक्टिव ने लेस रिएक्टिव को क्या कर दिया, अपनी जगह से बाहर फेंक दिया, डिस्प्लेस कर दिया। ये हुआ है इस रिएक्शन के अंदर, ठीक है। तो ये पहली प्रॉपर्टी थी जब रिएक्शन हुई मेटल्स की, किसके साथ, ethanol के साथ, पहली प्रॉपर्टी। एक और मेटल का एग्जांपल आप ले सकते हो, जैसे यहां पे हमने लिया ethanol C H three, C H two O और एच, ठीक है। अब यहाँ पे हमने पोटेशियम लिया, ये हमारे पास पोटेशियम आ गया, ये भी हाई रिएक्टिव है, हाइड्रोजन से तो हाई रिएक्टिव है ही कम से कम, ठीक है। क्या बनाएगा यहाँ पे पोटेशियम है वो हाइड्रोजन को क्या करेगा, अपनी जगह से डिस्प्लेस कर देगा, तो पोटेशियम आके यहाँ जुड़ जाएगा। तो ये हमने लिख लिया C H three C H two, ये हमने लिखा ओ और ये लिख दिया के, और प्लस हाइड्रोजन है वो बाहर निकल गई, ठीक है, हाइड्रोजन बाहर निकल गई। आप देख सकते हैं यहां पे हमारे पास क्या था, ethanol था, ये ethanol था हमारे पास। पोटेशियम एक मेटल है, आप देख पा रहे होंगे पोटेशियम क्या है, एक मेटल है जिसने डिस्प्लेस किया हाइड्रोजन को, और यहाँ पे पोटेशियम खुद आकर के जुड़ गया है इसके साथ, मतलब ये कैसी रिएक्शन हो गई है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो गई है। तो यहाँ पे ये जो हमारे पास बन गया इसको क्या बोलेंगे, पोटेशियम एथोक्साइड। यहां ऊपर हमने सोडियम एथोक्साइड बोला था, अब इसको बोल देंगे पोटेशियम एथोक्साइड, और हाइड्रोजन गैस रिलीज हो गई, आप देख पा रहे होंगे। इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए यहां भी टू पुट कर देते हैं, यहां पे भी टू पुट कर देते हैं, और यहां पे भी टू पुट कर देते हैं। ये सिंपल बात थी, ये इसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी हो गई। आप स्क्रीनशॉट लो। अगली प्रॉपर्टी पे चलते हैं, डिहाइड्रेशन ऑफ ethanol, ठीक है। सेकंड प्रॉपर्टी है dehydration, dehydration of ethanol. Ethanol का डिहाइड्रेशन करेंगे। डिहाइड्रेशन का मतलब होता है पानी का बाहर निकलना, वाटर का रिलीज हो जाना, ठीक है। आप कहते हैं हमारी बॉडी है वो डिहाइड्रेट हो गई है, इस बात का मतलब क्या होता है? इस बात का मतलब यही होता है कि आपकी बॉडी से वाटर बहुत ज्यादा बाहर निकल गया, बॉडी का डिहाइड्रेशन हो गया है, ठीक है। डिहाइड्रेशन किसका? ethanol का। ethanol कैसे? C H three C H two O H, यहां पे किसके साथ इसका डिहाइड्रेशन होगा? तो डिहाइड्रेट करने के लिए कोई चाहिए आपको। डिहाइड्रेट कैसे करेंगे? किसी की प्रेजेंस में होगा, तो कोई ना कोई तो चाहिए, किसी की प्रेजेंस में होगा तो किसकी प्रेजेंस में होगा? प्लस हटा देते हैं क्योंकि किसी से रिएक्ट नहीं करवा रहे। क्या डालेंगे इसमें? यहां पे एक कैटालिस्ट की तरह से काम करेगा सल्फ्यूरिक एसिड, और यहां पे वो सल्फ्यूरिक एसिड होगा concentrated H two S O four. H two S O four क्या होता है? सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। तो सल्फ्यूरिक एसिड जो है आपका वो काम करेगा किसकी तरह से? कैटालिस्ट की तरह से। ये जो है ना बहुत खतरनाक एसिड होता है, किसी की स्किन पे डाल दोगे तो कंप्लीटली उसकी जो स्किन है ना वो जल के खाक हो जाएगी। गवर्नमेंट ने अभी इसको बैन कर दिया है। बाहर ऐसे आप खुले में एथनो ये जो कॉन्सेंट्रेटेड जो सल्फ्यूरिक एसिड है उसको आप नहीं खरीद सकते। अगर किसी की स्किन पे आपने डाल दिया तो उसकी स्किन को क्या करेगा? डिहाइड्रेट कर देगा।
वहाँ से जो पूरा वाटर है उसको सोख लेगा, बाहर निकाल देगा और उसकी स्किन जल जाएगी पूरी तरह से। आपने देखा होगा ना एसिड अटैक जिन पे हुआ होता है, बहुत सारी मूवीज भी बन रही है एसिड अटैक पे, तो जिन पे एसिड अटैक हुआ होता है तो किस तरह से उनका जो फेस है वो हो जाता है। बहुत बुरी बात है, नहीं करना चाहिए। किसी की भी लाइफ है वो इस तरह से बर्बाद हो सकती है, पूरी लाइफ, तो बचना चाहिए ऐसी चीजों से। देखिए concentrated H two S O four, C H three C H two O H, ये आपके पास क्या है, ethanol, ethanol है। इसकी प्रेजेंस में इसके साथ जब रिएक्शन होगी तो क्या हो जाएगा, इसका डिहाइड्रेशन, मतलब बाहर निकल जाएगा वाटर। तो इस चीज को मैं चाहूं तो कैसे राइट डाउन कर सकता हूं, देखिए इस चीज को मैं चाहूं तो किस तरह से राइट डाउन कर सकता हूं। ये हो जाएगा हमारे पास सी एच टू, ये मैंने इसको एच, सी एच थ्री को मैंने ऐसे राइट डाउन कर लिया। अब यहां पे हो गया मेरे पास सी एच टू, उसके बाद क्या होगा, देखिए यहां पे मैंने ओ एच यहां पे राइट डाउन कर दिया। ये सिर्फ और सिर्फ आपको यहां पे समझाने के लिए ऐसा किया है। अब यहां पे देखिए एच टू ओ आपको अलग से दिख जाएगा बाहर निकलता हुआ, तो क्या बचेगा, सी एच टू और सी एच टू बचेगा, बचेगा आपके पास। क्या बनेगा देखिए, और प्रेजेंस में किसकी में हो रहा है, कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four की प्रेजेंस में हो रहा है, सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस में हो रहा है। सी एच टू और सी एच टू के बीच डबल बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपके पास C H two double bond C H two, और साथ में कौन बाहर निकल गया, water, H two O. H two O है वो बाहर निकल चुका है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहां पे मैं क्या राइट डाउन करूं, इसका नेम है वो क्या था पहले मेरे पास, इसका नेम था ethanol. ये सेम ही बात है, ये चीज और ये चीज सेम ही है, एक चीज है। यहां पे ethanol किसकी प्रेजेंस में, जैसे ही हमने कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड इसमें डाला, क्या हो गया हमारे पास, ethanol बदल गया एथीन में, एथीन, एथेन नहीं, E N E, double bond आया ई एन ई, सिंगल बॉन्ड के लिए एन, डबल बॉन्ड के लिए एन, एल्केन एल्किन एल्काइन पढ़ चुके हैं, और ट्रिपल बॉन्ड के लिए आइन, ठीक है, पढ़ चुके हैं हम इस बात को। तो यहाँ पे जो हमारे पास बेहद खतरनाक जो एसिड है सल्फ्यूरिक एसिड, उसने इसका क्या कर दिया है, डिहाइड्रेशन कर दिया है, इसको बाहर निकाल दिया है। दो ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन थी। पहली तो आपके पास रिएक्शन क्या है, जब ethanol मेटल से रिएक्शन करेगा तो क्या होगा, हाइड्रोजन बाहर निकल जाएगी, डिस्प्लेस कर देगा हाइड्रोजन को, ठीक है, और एक साल्ट बना देगा। और अगर ethanol ने रिएक्शन कर ली किससे, कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ four से, यानी इसका अगर डिहाइड्रेशन, तो फिर इसका डिहाइड्रेशन हो जाएगा, यानी वाटर बाहर निकल जाएगा और अल्कोहल से बन जाएगी एथीन, जो कि बन चुकी है यहां। आप स्क्रीनशॉट लीजिए। ये सिंपली आपका एक कंपाउंड था ethanol, जिसको हमने डिटेल में स्टडी कर लिया है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम प्रिपरेशन ऑफ अल्कोहल, यानी अल्कोहल को, शराब को कैसे तैयार किया जाता है, उसके बारे में थोड़ा सा स्टडी करेंगे।
तो डिटेल में स्टडी करेंगे, थोड़ा सा नहीं। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, लाइक करिए इस वीडियो को। आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करिए। इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए ताकि सारे नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में प्रिपरेशन ऑफ अल्कोहल के साथ। तब तक के लिए thank you, have a nice day.